हेलो एवरीवन, तो आज हम क्यूरोसिटी नंबर टू के बारे में बात करने वाले हैं, जो क्या है भाई कि हम MERCURY का ही क्यों यूज़ करते हैं टेम्परेचर नापने के लिए। अगर भाई आपके भी मन में ऐसी ही सिमिलर क्यूरियोसिटीज़ हो तो आप उसे पूछ सकते हो, अभी तुरंत उसको कमेंट करो ताकि आपको भी हेल्प मिले और आपके जैसे ही आपके भाई हो, आपके सिस्टर हो, जो भी हो, सबको ये सारी नॉलेज मिलती रहे। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं भाई। देखो आज की जो क्यूरियोसिटी हमारी बहुत ही अच्छी है कि हम क्यों MERCURY का ही यूज़ करते हैं वाइल मेजरिंग द टेम्परेचर। ठीक है, तो हम जानते हैं भाई थर्मामीटर में हम फिल करके रखे होते हैं MERCURY. जब हम टेम्परेचर के कांटेक्ट में लाते हैं तो MERCURY क्या होने लगती है, एक्सपेंड होने लगती है। अब एक्सपेंड होने की वजह से वो जिस लेवल तक एक्सपेंड होती है हम उस लेवल को नोट कर लेते हैं, वही हमारी टेम्परेचर की रीडिंग हो जाती है। ये तो रही बात कि क्या फिनोमिना होता है भाई इसका। ठीक है, ऐसा नहीं कि हम MERCURY सिर्फ यही यूज़ करते हैं, MERCURY का यूज़ हम मैनोमीटर में भी करते हैं, पाइप्स में प्रेशर को मेजर करने के लिए। ठीक है, तो दूसरी बात कि भैया जो कुछ प्रॉपर्टीज़ होंगी इसके पास, तभी तो हमने इसको सब सारे मटेरियल्स को छोड़ के मैंने MERCURY को क्यों चूज किया, मैंने क्या मतलब साइंटिस्ट लोगों ने क्यों MERCURY को चूज किया। जैसे हर क्लास में एक टॉपर होता है, आपको पता होगा, और टॉपर बनने के लिए आपके पास एक अलग सी खूबी होनी चाहिए जो और किसी में ना हो, है ना। जैसे आपके पास लिसनिंग कैपेबिलिटी अच्छी होनी चाहिए, है ना, लर्निंग कैपेबिलिटी अच्छी होनी चाहिए, परफॉर्मिंग कैपेबिलिटी अच्छी होनी चाहिए, है ना, और मेमोरी पावर आपकी बहुत ही अच्छी होनी चाहिए। तो सारी काफ़ी सारी प्रॉपर्टीज़ को मिला के तब एक टॉपर बनता है एक्चुअली। ठीक है, तो वैसे ही अगर MERCURY को हमने चूज़ किया है वाटर को छोड़ के, ऐसे काफ़ी सारे लिक्विड एंड सॉलिड्स को छोड़ के, तो कुछ तो प्रॉपर्टीज़ के अंदर होगी, है ना। तो चलो देखते हैं भाई क्या क्या प्रॉपर्टीज़ है। पहली प्रॉपर्टी जो सबको पता होती है, इवन I hope सबको, मुझे तो पता थी आपके लेवल पे, आपको नहीं पता है तो इसको थोड़ा सा डीप में लें, पढ़ाई करें इसके बारे में। जो पहली प्रॉपर्टी भाई रूम, तो आ, MERCURY क्या होता है, मेटल होता है। इसको हम डिनोट कैसे करते हैं, Hg से। तो Hg तो हमारा होता है भाई रूम टेम्परेचर पे लिक्विड स्टेट में, जबकि ये होता मेटल है। मेटल होना क्या चीज है, सॉलिड, बट ये एक्चुअली अलग सा बिहेवियर शो करता है, एक्सेप्शनल केस होता है जो क्या करता है, लिक्विड होता है रूम टेम्परेचर पे। क्लियर, मतलब सॉलिड नहीं, मेटल तो है बट सॉलिड नहीं, लिक्विड है रूम टेम्परेचर पे। चलिए, तो एक प्रॉपर्टी क्या इसी की वजह से हमने इसको MERCURY के लिए, MERCURY को कैपेबल समझा कि टेम्परेचर मेजर कर ले कि नहीं, और भी प्रॉपर्टीज थी इसके पास। दूसरी property, it is used in thermometer because it has very high coefficient of thermal expansion. ठीक है, हाई नहीं लिखा है मैंने, गलती से भूल गया। ठीक है, वहां पे हाई होना चाहिए तो हाई आप लिख लेना। ठीक है, अब देखो कोफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन आप जानते नहीं होगे इसके बारे में, तो समझ में नहीं आएंगी चीजें।
देखो जब हम लिक्विड किसी भी आ, MERCURY की ही बात कर रहे हैं, ठीक है, जब इसको आप टेम्परेचर देते हो तो ये एक्सपेंड करता है, अपने आप को बड़ा करता है, क्षेत्र बड़ा होता है। पानी जब उबलता है तो आप देखोगे वो एक्सपेंड करने की कोशिश करता है, है ना, आपने देखा होगा। तो वैसे ही जब हम इसको हीट देते हैं MERCURY को तो ये क्या करने लगता है, एक्सपेंड करने लगता है। और ये पर डिग्री जितना एक्सपेंड करता है वो कौन मेजर करता है, वो कौन डिनोट करता है, कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन, कि ये कितना पर डिग्री एक्सपेंड हो रहा है, ठीक है। पर डिग्री, एक डिग्री सेंटीग्रेड तुमने दिया तो कितना लेंथ इसका एक्सपेंड हुआ, कितना ये एक्सपेंड हुआ, ये कौन बताता है, हमारा थर्मल कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन, ठीक है, क्लियर। अब जितना ज़्यादा ये होगा, मतलब छोटे से टेम्परेचर के लिए उतना ज़्यादा तुम्हारा रीडिंग तुम नोट कर पाओगे, उतनी अच्छी एक्सपेंशन होगी, ठीक है। मतलब छोटा सा बहुत ही जीरो, जीरो पॉइंट जीरो वन अगर डिग्री सेंटीग्रेड भी तुम इंक्रीज करते हो तो थोड़ा बहुत एक्सपेंशन तो होगा ही होगा। मतलब थर्मल कोफिशिएंट ज़्यादा होने का क्या मतलब है भाई, कि हम छोटा सा टेम्परेचर भी अगर इंक्रीज करेंगे MERCURY के केस में, जैसे हमारा बॉडी का टेम्परेचर देखो बहुत ही छोटे छोटे चीज़ों से भाई वेरी करता है, बहुत ही छोटे नंबर से, तो थोड़ा सा भी वेरी करेगा तो ये मेजर कर लेगा तुरंत, ठीक है, बहुत ही अच्छा। Hence the slightest change in temperature is notable. Clear कि बहुत ही छोटा सा अगर चेंज होगा टेम्परेचर में, डेल्टा टी का चेंज होगा तो हम इसको नोट कर सकते हैं, ये इजीली नोटेबल होता है। क्लियर क्लियर। अब हम भैया बात करते हैं क्या हम इसके जगह वाटर को यूज़ कर सकते हैं क्या। ये तो आपको पता है कि एक फिक्स बहुत ही छोटा अमाउंट का Thermometer होता है, हम इसको लेके घूम सकते हैं। देखो हम कंपेयर करके देख लेते हैं भाई, MERCURY की जगह अगर वाटर रखते हैं तो हमें जानते हो कितनी हाइट की Thermometer लेनी पड़ती, लगभग एक बिल्डिंग के हाइट की। तो उसको कहाँ लेके घूमोगे तुम, कहाँ लेके घूमोगे भाई? डेली अगर किसी का तुम्हें Thermometer लेके जा रहे हो टेम्परेचर मेजर करने, तो तुम उतनी हाइट का तो लेके घूमोगे नहीं, ठीक है। तो एक दो प्रॉपर्टीज जो एक तो हो गई भाई कि रूम टेम्परेचर पे भी लिक्विड रहता है तो इजीली फ्लो कर जाता है, बहुत ही अच्छी बात है, वाटर भी रहता है लिक्विड, चलो कंपेयर ही कर लिया हमने, ठीक है। दूसरी चीज कोफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन अच्छा होता है, इसका ज़्यादा होता है, तो उसके कारण उसके कारण इसमें एक्सपेंशन बहुत ही ज़्यादा, मतलब थोड़ा सा टेम्परेचर दोगे फिर भी ये बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंड कर जाएगा, ठीक है। बट वाटर क्यों नहीं लेते भाई, वाटर लेने की वजह से इसकी हाइट बहुत ही लंबी स्केल लेनी पड़ेगी, ये स्केल जो इतनी छोटी लिए हो तुम, ये लार्ज लेवल पे लेनी पड़ेगी, बहुत ही बड़ी, क्योंकि एक्सपेंशन तुम्हें पता है वाटर का ज़्यादा होगा तो तुम्हें उस अकॉर्डिंग यूज़ करना पड़ेगा, बहुत ही ज़्यादा लेना पड़ेगा, ठीक है। तो क्या बस दो प्रॉपर्टीज़ की वजह से हमने चूज कर लिया MERCURY को? नहीं, अभी और देखो, अभी और देखो तीसरी प्रॉपर्टी भाई, it has high boiling point which makes it's very high suitable to measure the highest temperature. अब आपको पता होगा कि हम इससे हाईएस्ट टेम्परेचर भी मेजर करते हैं, 110, 105 डिग्री मेजर करते हो ना। चलो यहाँ पे वाटर को रख के देखो भाई, वाटर को रख के देखो तो वाटर आपको पता है कि 100 डिग्री सेल्सियस पे क्या होने लगेगा, बॉयल होने लगेगा।
अब बॉयल होगा, ठीक है, तो अभी आपको मैं बताऊंगा वेपर प्रेशर वाली कंडीशन में। तो आपको पता है भाई बॉयल होगा तो कुछ हीट हो, बहुत ही ज़्यादा ये हीट होने लगेगा, है ना। बॉयल की वजह से वेपर आएगा, वेपर की वजह से प्रेशर आएगा, प्रेशर की वजह से ये टूट भी सकता है, है ना, टूट भी सकता है भाई। तो ये वाटर इसलिए नहीं है ना, वाटर इसलिए हम कंसिडर नहीं कर सकते कि अगर 100 डिग्री तक भी आप गए तो फिर आपके लिए प्रॉब्लम है। देखो हम क्यों एक ऐसी चीज़ बनाने के चक्कर में पड़ते हैं यार जो सबके लिए बेस्ट हो, हर चीज़ के लिए बेस्ट हो, है ना। ऐसा नहीं काम चलाना है हमें कि वाटर भर लिए चलो काम चला रहे हैं, नहीं, आपको ऐसी चीज़ लेनी कि कहीं पे भी आपको कोई मेजरमेंट लेना हो तो उससे परफेक्ट कोई चीज़ हो ही ना। तो ऐसे ही Hg का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो आप देख सकते हो, इससे लगभग 3.5 टाइम्स ऑफ वाटर है। क्लियर, मतलब वाटर का 3.5 टाइम्स बॉइलिंग पॉइंट है। इसका मतलब 350 डिग्री सेल्सियस जब तुम जाओगे उतना ज़्यादा टेम्परेचर किसी बॉडी का, नॉर्मल ह्यूमन बॉडी का नहीं होता है। क्लियर, उतना जब जाओगे तब ये बॉयल करता है। ठीक है, चलो बहुत ही अच्छी बात है भाई। बॉइलिंग पॉइंट अगर ज़्यादा है तो हाईएस्ट टेम्परेचर अगर 200 तक ले जाओगे तो ये बॉयल होगा ही नहीं, ये बॉयल होगा ही नहीं, है ना। अगर 200 डिग्री सेंटीग्रेड तक भी लेके जाओगे तो ये बॉयल नहीं होने वाला। अब तीसरी जो चौथी बात भाई करते हैं वो क्या कि भैया वेपर प्रेशर भी इसका क्या होता है, बहुत ही लो होता है। तो वेपर प्रेशर होता क्या है, जब मैंने हीट में पढ़ाया था आपको एक चीज़ कि बाबू जब एक स्टेट चेंज होता है, लिक्विड से मान लो गैस में जा रहा है, तो एक स्टेट के बाद कंडेंसेशन और वेपराइजेशन क्या होते हैं, दोनों इक्विलिब्रियम में आ जाते हैं। जितना पानी वेपर बनेगा उतना ही वेपर क्या कंडेंस होकर वाटर बनने लगेगा। उस फेज में जब प्रेशर, जो वेपर है हमारे सरफेस पे जब प्रेशर लगाता है, उसी प्रेशर को क्या बोलते हैं, वेपर प्रेशर। इक्विलिब्रियम के स्टेट में दोनों क्या हो जाते हैं, इक्विलिब्रियम में हो जाते हैं। उस केस में जब आपका वेपर प्रेशर लगाता है आपके सरफेस पे, तो उसी प्रेशर को क्या बोलते हैं, वेपर प्रेशर। अब जब इसको तुम हीट करोगे तो सरफेस पे क्या लगने लगेगा, वेपर प्रेशर। और वेपर प्रेशर की वजह से हो सकता है प्रेशर लगने की वजह से इसमें टेंशन आए और टेंशन से फूट भी सकता है, है ना। तो वेपर प्रेशर बहुत ही कम है due to high boiling point. ठीक है, जब बॉइलिंग पॉइंट ही तुम्हारा ज़्यादा हो जाएगा तो स्टेट का कन्वर्जन ही ज़्यादा पे होगा, है ना। बॉइलिंग पॉइंट के बाद ही तो स्टेट का कन्वर्जन होता है ना। बॉइलिंग वेपर में वेपर वाला स्टेट कब आता है, जब आप बॉइलिंग पॉइंट के ऊपर जाने लगते हो, बॉइलिंग पॉइंट पे टेम्परेचर कांस्टेंट होता है, फेज चेंज होता है, है ना। तो वही केस है भाई, जितना ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट है उसकी वजह से वेपर प्रेशर भी आपका ज़्यादा होता है। क्लियर क्लियर। तो यही चार बेसिक पॉइंट है जिनकी वजह से आपका जो, अ, MERCURY है वो मोस्ट सूटेबल मटेरियल है to use, uh, to measure the temperature in thermometer. Clear. हम इसको क्यों यूज करते हैं Thermometer में, क्योंकि ये most suitable and most appropriate material है टेम्परेचर को नापने के लिए, क्योंकि इसके पास काफी सारी प्रॉपर्टीज हैं। क्लियर।
अब जाते जाते एक छोटा सा आपसे क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूँ कि ये क्या है भाई, आपका MERCURY है। जब इसको हम लेते हैं किसी भी ड्रॉपलेट के फॉर्म में लेते हैं तो ये हमेशा स्फीयर के फॉर्म में ही क्यों अपने आप को अरेंज करता है? ये आपका एक छोटा सा क्वेश्चन है, इसको कमेंट करके बताइए। नहीं पता है तो मैं आगे ज़रूर बताने की कोशिश करूंगा, ठीक है। अगर भाई ऐसी ही आपकी कोई सिमिलर क्यूरियोसिटी हो तो please comment it down now, है ना, ताकि ये आपको भी हेल्प करेगी, आपके जूनियर्स को भी हेल्प करेगी, आपके दोस्त को भी हेल्प करेगी, सबकी क्यूरियोसिटीज एक साथ क्लियर हो जाएगी। ओके, मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बाय।